हेलो गाइज, मैं लोकेश Edit Zone jaipur से। इस वीडियो में हम बात करेंगे फोटोसेंस के बारे में, एक ऐसा Album Designing Software जिसमें आप ऑटोमेटिक प्लस मैनुअल दोनों तरीके से एल्बम डिजाइनिंग कर सकते हो। एंड इसके कुछ ऐसे फीचर्स हैं जो इसको बाकी Album Designing Software से बहुत यूनिक बनाता है। इसमें आपको 37 से भी ज्यादा एल्बम साइज और अनलिमिटेड पीएचडी बैकग्राउंड्स मिलेंगे, जिससे आप अपने एल्बम्स को बहुत आसानी से बना सकते हो। और इस सॉफ्टवेयर में आपको तीन तरीके से एल्बम डिजाइनिंग की थीम मिलती है, wedding album, classic theme and traditional theme, जिससे आप अपने अकॉर्डिंग एल्बम डिजाइनिंग थीम को सेलेक्ट कर सकते हो। और इसके अलावा आपको DM, cover page, pre wedding photo page या फिर बर्थडे या एंगेजमेंट का भी एल्बम बनाना है तो हर तरह की एल्बम डिजाइनिंग थीम मिलेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
एल्बम सेंस स्टार्ट करने के बाद एल्बम सेंस का कुछ ऐसा सरफेस दिखेगा। ये कुछ टूल्स है, जैसे कि फोटोशॉप में टूल्स होते हैं, ये कुछ एल्बम डिजाइनिंग से रिलेटेड आपको ऑप्शन यहाँ पे दिखेंगे। इसके साथ एल्बम बनाने से पहले मैं आपको कुछ एल्बम सेंस के कुछ अलग फीचर्स है उसके बारे में आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि सपोज आपके कोई सिंगल कलर का कोई बैकग्राउंड है, जैसे मेरे पास इसमें पीछे ग्रीन है, अगर मैं चाहता हूँ तो इस ग्रीन कलर को बैकग्राउंड को ब्लर कर सकता हूँ। इसके लिए फिल्टर के अंदर ब्लर के अंदर अगर मैं गॉसियन ब्लर को क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आपको ग्रीन को सेलेक्ट करके सेलेक्टिव कलर में मैं ब्लर कर सकता हूँ। अगर पीछे कोई पर्पल है, ब्लू है, तो उस कलर को आप पर्टिकुलर उस एरिया को ब्लर कर सकते हो कलर को सेलेक्ट करके। इसको ओके करूँगा और ओके करने के बाद जैसे इसकी फेड कमांड यूज़ करनी है तो शिफ्ट कंट्रोल एफ के साथ आप इसकी फेड कमांड भी यूज़ कर सकते हो, जैसे कि आप फोटोशॉप में करते हो। इसके साथ साथ ही अगर किसी, अ, फोटो का बैकग्राउंड आप कलर चेंज करना चाहो तो उसके लिए आपको क्या करना है, उसके लिए जैसे सपोज मेरे पास इस टाइप की कोई फ़ोटो है, इसका अगर मैं बैकग्राउंड का कलर चेंज करना चाहूँ तो इसके अंदर सेलेक्टिव कलर का ऑप्शन भी है। यहाँ पे अगर मैं ग्रीन को सेलेक्ट करके कलर ऑप्शन चेंज करता हूँ तो ये इसका पर्टिकुलर ग्रीन को ही चेंज करेगा। उसके बाद में अगर अपन एल्बम की बात करते हैं तो फाइल के अंदर जाने के बाद ऑटो एल्बम में हमें न्यू एल्बम पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको जिस क्लाइंट का भी एल्बम बनाना है उस नाम से अपन एक फोल्डर क्रिएट कर देंगे। यहाँ पे जो आप यहाँ पे डिज़ाइन सेव करना चाहो वो ऑप्शन आपको यहाँ पे देना है। उसके बाद में एल्बम कैटेगरी, इसके अंदर आपको तीन तरह से एल्बम डिजाइनिंग मिलती है, classic, traditional and wedding album. इसके अंदर आपको तीनों में अलग-अलग तरह की डिजाइनिंग मिलेगी, प्लस इसके अंदर आप डीएम भी क्रिएट कर सकते हो। सबसे पहले मैं आपको वेडिंग एल्बम दिखा देता हूँ। यहाँ पर आपको एल्बम की साइज़ मिलेगी, बहुत सही साइज़ में 37 से ज़्यादा साइज़ है। जो आपको साइज़ अच्छी लगे तो आप साइज़ सेलेक्ट यहाँ पे कर लो। उसके बाद में आपको फोटो का पाथ, जहाँ पे आपकी पार्टी की फ़ोटोज़ का फोल्डर हो वो फोल्डर आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। टेम्पलेट पाथ सॉफ्टवेयर अपने आप सेलेक्ट कर लेगा, इसको ओके कर देंगे। उसके बाद में इस तरह से हमें नीचे वेडिंग से रिलेटेड जो भी हमने फोल्डर सेलेक्ट किया है उसकी सारी फोटोज़ यहाँ पे आ जाएगी। अब इसके अंदर सबसे पहला जो तरीका है एल्बम डिजाइनिंग का, वो सब, सबसे पहले फोटोज़ को सेलेक्ट करना है कंट्रोल के साथ, और सेलेक्ट करने के बाद आपको सबसे पहला जो इसका तरीका है वो ऑटो पेज का है। ऑटो पेज पे आप क्लिक करोगे, ऑटो पेज पे क्लिक करते ही आपका पहला पेज 5 से 10 सेकंड के अंदर आपका पहला पेज रेडी हो जाएगा। ये आपके सामने पेज रेडी हो गया। अगर आपको पसंद आता है तो ठीक है, कुछ भी चेंजेस करना चाहो आप कर सकते हो, लेकिन अगर आपको लगता है नहीं है अच्छा नहीं है तो वापस आप ऑटो पेज पे क्लिक कीजिए। जितनी बार आप ऑटो पेज पे क्लिक करोगे उतनी बार आपको नया पेज यहाँ पे मिलेगा। ये भी अगर आपको पसंद नहीं आता वापस ऑटो पेज कर दीजिए। यहाँ पे आपको चेंज हर बार अलग-अलग पेज मिलता रहेगा। और अगर आप बार-बार ऑटो पेज नहीं करना चाहते हो तो पहले ही सिर्फ फोटोज़ को सेलेक्ट करके आप टेम्पलेट फोटो पे क्लिक कर दीजिए। जो आपने फोटो सेलेक्ट किए, सपोज मैंने अभी 6 फोटो लैंडस्केप एंड एक पोर्ट्रेट फोटो सेलेक्ट किए तो सिर्फ उन्हीं फोटोज़ का वेरिएशन यहाँ पे हमें दिखाई देगा। जो आपको डिज़ाइन अच्छी लगे उसी पे जस्ट आपको डबल क्लिक करना है, उसी के आपके ऊपर शीट रेडी हो जाएगी। शीट रेडी के होने के बाद अगर आपको लगता है इसके अंदर कुछ चेंजेस करने हैं, सपोज मेरे को इसका फेदर एडजस्ट करना है, फोटो को सेलेक्ट करके यहाँ पे जस्ट राइट साइड में इस फोटो के इस पास में इसका फेदर दिखाई दे रहा है, इसको मैं सेलेक्ट करके एडजस्ट कर सकता हूँ डबल क्लिक के साथ। अगर आप किसी फोटो को छोटा बड़ा करना चाहो, जैसे मैं इस फोटो को छोटा करना चाहता हूँ या बड़ा करना चाहता हूँ, डायरेक्ट फोटो को बड़ा छोटा कर सकते हो। और अगर किसी फोटो को अंदर से बड़ा करना हो, लाइक इस फोटो को मेरे को अंदर वाली फोटो बड़ा करना, तो जस्ट डबल क्लिक करूंगा और ये व्हाइट फ्रेम आ जाएगा। उसके बाद मैं सिर्फ अंदर की फोटो बड़ा कर सकता हूँ। वापस डबल क्लिक करूंगा तो पूरी फ्रेम के साथ। तो इस तरह से मैं चेंज कर लूंगा। इसके बाद अगर आपको कोई टेक्स्ट या कुछ क्लिप आर्ट अच्छा नहीं लग रहा है तो उसको सेलेक्ट करके आप डिलीट कर सकते हो। इसके अलावा अगर आप बैकग्राउंड फोटो का चेंज करना चाहो तो यहाँ पे बैकग्राउंड की कैटेगरी आपको मिलेगी। बैकग्राउंड पे जस्ट आपको डबल क्लिक करना है, उसी शीट पे आपका बैकग्राउंड चेंज हो जाएगा। यहाँ पे आपको बैकग्राउंड की कैटेगरी भी मिलेगी, डार्क, रेडियन, ग्रे, जो आपको अच्छा लगे वो बैकग्राउंड की कैटेगरी आप सेलेक्ट करके यहाँ पे आप बैकग्राउंड जस्ट डबल क्लिक के साथ आप बैकग्राउंड चेंज कर सकते हो। उसके बाद में किसी फोटो का आपको मास्किंग चेंज करनी है, जैसे इस फोटो की मैं मास्किंग चेंज करना चाहता हूँ, इस फोटो में मेरे को इस तरह का मास्क चाहिए तो इस तरह का मास्क यूज कर सकता हूँ। तो इसके अंदर आपको बहुत तरह के मास्किंग मिलेगी। इसके अलावा किसी भी फोटो को आप अगर आप एक्स्ट्रा ऐड करना चाहो, लाइक मुझे लगता है कि यहाँ पे मेरे पास जगह है तो यहाँ पे एक फोटो को ऐड कर सकता हूँ। यहाँ पे मेरे को कोई फोटो सेलेक्ट करनी है अपने पर्टिकुलर, उस फोटो को सेलेक्ट करके यहाँ पे मैं ड्रैग एंड ड्रॉप करूँगा, उसको एडजस्ट कर दूंगा। एडजस्ट करने के बाद उसके अंदर आप फेदर यूज़ करना चाहो, स्ट्रोक यूज़ करना चाहो, वो आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो। यहाँ पे जैसे आपको स्ट्रोक का ऑप्शन मिलता है, स्ट्रोक पे जस्ट डबल क्लिक करना है, यहाँ पे आपको स्ट्रोक लग जाए। इसको अगर आप प्लस माइनस करोगे तो स्ट्रोक आपका बड़ा छोटा हो जाए। उसी के साथ साथ अगर आप किसी की फोटो क्लिप आर्ट चेंज करना चाहो, स्ट्रोक चेंज करना चाहो, कुछ भी चेंज करना चाहो तो उसके ऑप्शन सारे आपको यहाँ पे नीचे मिलेंगे। और शीट बनने के बाद जो आपने फोटो सेलेक्ट की है वो ग्रीन बॉर्डर के अंदर आपको दिखाई देगी। उसके बाद में जैसे कि मैं आपको टेम्पलेट दिखा रहा था, तो टेम्पलेट के अंदर आप जिस तरह की फोटो सेलेक्ट करोगे सिर्फ उसी के टेम्पलेट आएंगे। जैसे कि अगर मैं आठ या दस फोटो सिर्फ पोर्ट्रेट पोर्ट्रेट में लेता हूँ तो सिर्फ इसी के टेम्पलेट मुझे यहाँ पे दिखाई देंगे। और इसी तरीके से सिर्फ आपको लैंडस्केप के टेम्पलेट देखने हैं तो जैसे मैंने आपके सामने लैंडस्केप फोटोज ले ली, इसके टेम्पलेट अगर मैं चेक करता हूँ तो यहाँ पे सिर्फ आपको टेम्पलेट लैंडस्केप फोटोज के ही दिखाई देंगे। शो मोर पे क्लिक करोगे तो आपको इससे रिलेटेड और डिजाइन दिखाई जाएगी। अभी जो मैं आपको डिजाइनिंग दिखा रहा हूँ वो वेडिंग एल्बम में है। इसके अलावा क्लासिक थीम और ट्रेडिशनल थीम भी है, उसकी डिजाइनिंग भी हम नेक्स्ट देखेंगे। जो हमने Album Designing की बात की थी ऑटो पेज, तो इसमें सबसे पहले मैंने आपको ऑटो पेज का दिखाया था, सेकंड आपको ऑप्शन दिखाया था टेम्पलेट का, थर्ड इसके अंदर ऑप्शन है बैच एल्बम। तो अगर जैसे आप एक साथ पूरा एल्बम भी बनाना चाहो तो वो एल्बम भी आप बना सकते हो एक साथ बैच ऑप्शन के साथ। इसमें दो ऑप्शन आपको मिलते हैं, फिक्स पेज। फिक्स पेज में ये ऑप्शन होता है आप पर पेज फोटो सेलेक्ट कर सकते हो, जैसे कि छह फोटो पर पेज चाहिए, सात फोटो पर पेज चाहिए। तो अगर अभी जैसे मैं आठ फोटो सेलेक्ट करता हूँ तो एक सौ अस्सी के हिसाब से मेरी तेईस शीट बनेगी। अगर मैं इसको दस कर देता हूँ तो एक सौ अस्सी के हिसाब से मेरी अठारह शीट बनेगी। तो आप अपने एवरेज के अनुसार इसको सेलेक्ट कर सकते हो। सेकंड ऑप्शन है इसके अंदर कस्टम पेज। कस्टम पेज में आप खुद सेलेक्ट कर सकते हो। इसके अंदर जैसे अभी हमने जो एक लास्ट एक पेज बनाया था तो वो फोटोज ग्रीन के अंदर आ गई। वैसे उसी तरीके से मैं नेक्स्ट पेज इसमें अंदर बनाता हूँ।
कंट्रोल के साथ मेरे को फोटो सेलेक्ट करनी है। कंट्रोल के सेलेक्ट करने के बाद क्विक क्रिएट पे क्लिक करूंगा। क्विक क्रिएट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका रो एल्बम पेज एक रेडी हो गया और यहाँ पे फोटोज ग्रीन के अंदर आ गई। इससे हमें यह आइडिया हो जाएगी कि कौन सी फोटोज को हमने सेलेक्ट कर लिया। इसी तरीके से मेरा दूसरा पेज बनाना चाहता हूँ तो उसके लिए फोटोज को सेलेक्ट करके जस्ट आपको क्विक क्रिएट पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपका सेकंड पेज रेडी हो जाएगा। इसी तरीके से हम पूरा एल्बम रेडी कर लेंगे। इस तरह से रेडी होने के बाद हमने पांच पेज रेडी किए हैं और जो फोटो सेलेक्ट की थी वो ग्रीन बॉर्डर में आ चुकी है। लास्ट में आपको रेंडर पेज पे क्लिक करना है और ये ऑटोमेटिक डिजाइन स्टार्ट कर देगा। और ये जो अभी डिजाइनिंग सेव कर रहा है वो जेपीजी और पीएसडी दोनों सेव करेगा। तो अगर आप चाहो तो इसकी पीएसडी को भी आप फोटोशॉप में यूज कर सकते हो। प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद हमें ओके प्रेस करना है। उसके बाद में आपको जो डिज़ाइन हमारी रेडी वो यूजर डिज़ाइन में आपको शो करेगी। इन केस अगर आपको कोई डिज़ाइन पसंद नहीं आती, जैसे मुझे ये शीट पसंद नहीं आई, तो इस पेज के जस्ट पास में एक चेंज पेज, चेंज पेज पे क्लिक करते ही ये इन्हीं फोटोज को उठा के दूसरा पेज आपके सामने रेडी कर देगा। जैसे अब इसने ये रेडी कर दिया। अब ये जो इसने फोटो दी है ये पोर्ट्रेट के लिए दी है, तो अगर आपके पास कोई पोर्ट्रेट का कटआउट किया हुआ है तो यहाँ पे पोर्ट्रेट को सिलेक्ट करके आपका पोर्ट्रेट जस्ट डबल क्लिक के साथ आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो। ये मेरा पोर्ट्रेट चेंज हो, मैं अपने हिसाब से उसकी साइज डिसाइड कर सकता हूँ। उसके बाद में अगर किसी फोटोज़ को चेंज करना चाहो तो पर्टिकुलर वो फोटोज़ भी चेंज कर सकते हो। इसके अलावा कुछ और चेंजेस करना चाहो, जैसे कि मेरे को यहाँ पे क्लिप आर्ट पसंद नहीं है तो उसको मैं हटा सकता हूँ। बैकग्राउंड का कलर मेरे को चेंज करना है तो वो उसी अकॉर्डिंग आप चेंज करके इसको लास्ट में सेव कर दोगे। यहाँ से सेव करने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ जो सबसे पहले हमने फोल्डर सेलेक्ट किया था कोमल का, यहाँ पे आपकी जेपीजी रेडी हो चुकी है और आपकी पीएसडी भी रेडी हो चुकी है। किसी भी पीएसडी को आप फोटोशॉप में ओपन करके जो भी आप चेंजेस करना चाहो वो आप अपने अकॉर्डिंग उसको मॉडिफाई कर सकते हो। आप चाहो तो फोटो सेंस में भी इसमें कुछ भी मॉडिफाई कर सकते हो और आप चाहो तो फोटोशॉप में भी इसको रेडी कर सकते हो, क्योंकि हमें इसकी पीएचडी मिलती है। फोटो सेंस के अंदर एल्बम डिजाइनिंग के लिए सबसे बेस्ट तरीका बैच एल्बम है, क्योंकि इसके अंदर आप 10 से 15 मिनट के अंदर आपको 50 से 60 सीट या उससे भी ज़्यादा आप शीट रेडी कर सकते हो। इसके साथ साथ ही अगर आप मैनुअल एल्बम डिजाइनिंग करना चाहते हो तो वो भी कंट्रोल एन के साथ, जैसे मैं बारह छत्तीस की शीट लेता हूँ, यहाँ पे आपके साथ ब्लैक शीट आ गई। यहाँ पे आपको सबसे पहले बैकग्राउंड आपको अपना सेलेक्ट करना है। बैकग्राउंड सेलेक्ट करने के बाद पर्टिकुलर फोटोज़ को सेलेक्ट करना है कि मेरे को कौन सी फोटो है, तो आप इसके अंदर आप ड्रैग एंड ड्रॉप के साथ फोटोज़ को यूज़ कर सकते हो। फोटो को यूज़ करने के बाद वही मास्किंग का तरीका है, वही फोटो को आपको अगर स्ट्रोक में यूज़ करना है तो स्ट्रोक में भी आप यूज़ कर सकते हो। आपको क्लिप आर्ट यूज़ करना आप क्लिप आर्ट यूज़ कर सकते हो। मतलब ऑटोमेटिक के साथ साथ आप मैनुअल एल्बम डिजाइनिंग भी कर सकते हो। तो इस तरीके से albumsense में आप चार तरीके से एल्बम डिजाइनिंग कर सकते हो, ऑटो पेज के साथ, टेम्पलेट्स के साथ, बैच एल्बम में पूरा एल्बम अगर आप बनाना चाहो, और उसके साथ साथ ही अगर आप मैनुअल डिजाइनिंग करना चाहो तो इस तरीके से मैनुअल एल्बम डिजाइनिंग भी कर सकते हो। इसके साथ साथ इसके अंदर फोटोशॉप के सभी वो ऑप्शंस है जो आप फोटोशॉप में यूज़ कर, जैसे कि लाइट डार्क करना है, ह्यू सेचुरेशन करना है, वो सभी ऑप्शन आप इसके अंदर मिलेंगे। इसके अलावा जो आप लेफ्ट साइड में देख रहे हो ये फोटोशॉप के लगभग वो सभी टूल है जो हम रेगुलर यूज़ करते हैं। यहाँ पे आपको जैसे फोटोशॉप में आप लाइट डार्क करने के लिए, कलर करेक्शन करने के लिए टूल्स यूज़ करते हो, वो सभी आपको इसके अंदर ऑप्शंस मिलते हैं। अभी जो हमने एल्बम डिजाइनिंग की थी वो वेडिंग एल्बम थी। इसके अलावा मैं आपको ट्रेडिशनल और क्लासिक भी दिखा देता हूँ। ट्रेडिशनल के अंदर आप यूज़ करोगे तो यहाँ पे वही आपको साइज सेलेक्ट करनी है, वही फोटो सेलेक्ट करनी है।
सेम उसी तरीके से आपको एल्बम डिजाइनिंग करनी है। इसमें किस तरह की आपको बैकग्राउंड थीम मिलेगी वो मैं आपको टेम्पलेट में दिखा देता हूँ। इसके अंदर आपको इस तरह की कलरफुल थीम दिखाई देगी, गोल्डन फ्रेम दिखाई देंगे, कुछ टेक्स्ट दिखाई देंगे जैसे शुभ विवाह है, वेडिंग, वेडिंग एल्बम, इस तरीके से इसके अंदर आपको एल्बम डिजाइनिंग मिलेगी। वही फोटो पे डबल क्लिक करके आप शीट को डिजाइन कर सकते हो। इसी तरीके से आप यहाँ पे क्लासिक एल्बम डिजाइनिंग सेट कर सकते हो। क्लासिक एल्बम में आपको इस तरह से क्लासिक एल्बम की डिजाइनिंग थीम दिखाई देगी। जैसे फोटोशॉप में आप सेंटर गाइड करते हो तो इसके अंदर भी आपको सेंटर गाइड का ऑप्शन मिलेगा। अगर आप एल्बम को 300 डीपीआई में बनाना चाहते हो तो एडिट के अंदर आप प्रेफरेंस के अंदर आप अपने अकॉर्डिंग 200, 250 या 300 अपने अकॉर्डिंग एल्बम डिजाइनिंग की थीम सेट कर सकते हो।
और आप जब ये सॉफ्टवेयर परचेज करोगे तो आपका एक अकाउंट बनाया जाएगा, जिससे आप इन फ्यूचर कोई भी नई पीएचडी हम अगर अपलोड करते हैं तो वो आप डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हो। और इसके अलावा अगर आप वीडियो एडिटिंग करते हो तो वीडियो एडिटिंग के लिए भी हमारे पास edit zone गोल्ड प्रोजेक्ट्स है, जिससे आप अपनी वीडियो एडिटिंग को भी बहुत यूनिक बना सकते हो, बहुत अट्रैक्टिव तरीके से रील्स, टीजर, हाईलाइट ये सब बना सकते हो। इन सब की जानकारी अगर आप चाहते हो तो नीचे दिए हुए नंबर पे आप हमें कॉन्टेक्ट कर सकते हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा और इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, जिससे आपको आने वाले समय में edit zone से रिलेटेड जानकारी मिलती रहेगी। Thank you so much.